असलाम लेकुम फ्रेंड्स वालकम टू पिंग्विला चानल उमीद करती हूँ अल्ला पाक की रहमत से आप बिलकु ठीक ठाक होंगे करंटीन देज चल रहे हैं और सखत घर में हैं तो आज मैं आपके लिए कैसी प्रोड़ेक्ट लेके आई हूँ जो हीटब बीट का काम करेगी तो चलें स्टार्ट करते हैं तो मैं बात कर रही थी UC Sunscreen UV90 Protection Cream Pure Sunscreen UV90 प्लस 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 जी हाँ यह मैंने खुद भी यूज की है तब ही मैं आपको यह recommend कर रही हूँ इसे आप किसी भी local market cosmetics की shop से खरीद सकते हैं मुझे यह 300 में मिली आपको भी इतने में ही मिल सकती आई हो तो यह Made in Thailand है आप यह देख सकते हैं यहाँ पर UC Sunscreen की UV protection के बारे में पूरा लिखा हुआ है यह direction है और आप देखा यह ingredients है और बाकी सब कुछ आप खुद पढ़ सकते हैं कि इसे कहां रखना है कहां ने रखना तो इसको मैं खोल के दिखाती हूँ यह देखें यह पैकिंग में मिलती है हमें देख सकते हैं आप स्क्रीन पे अपनी कितनी खुबसूरत पैकिंग में है कितना शाइनी कलर है इसका आप देख सकते हैं और यह इसकी expiry date है आप देख सकते हैं इसकी expiry date कितनी जादा है 2023 है और यह screen के हिसाब से बहुत अच्छी है और यहाँ पे वाज़ तोर पे लिखा हुआ है कि 90 प्लस प्लस भी अगर UV rain हुई sun screen की तो तब भी आपको protect करेगा because देखें यहाँ लिखा हुआ है sun screen और यह बहुत अच्छी इसका texture भी बहुत अच्छा है मैं आपको दिखाती हूँ और देखें यहाँ पे यह भी लिखा हुआ है यह देखें मैं एक बार आपको यह दिखा देती हूँ यह देखें यहाँ लिखा हुआ है किस तरीके से करना है apply using sun screen on your skin gently massage completely absorb तो मैं आपको बिल्कुल इसी तरीके से करके दिखाऊंगी यह देखें मैं थोड़ी सी लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि आपको यह किस तरीके से करना है यह देखें आपने मैं पूरा आपको करके दिखाती हूँ पूरे इसके उपर absorb बिल्कुल जेंटली आपने करना है यह जादा स्कीन के उपर वाइट वाइट भी नहीं होती और जादा यह ब्लैक का कॉम्बो भी नहीं देती नॉर्मल होती है बट आपको जेंटली मसाज अच्छी तरीके से करना हो तभी आपको जो है बहुत अच्छी तरीके से प्रोटेक कितना साफ रिजर्ट दिख रहा है इसका देखें आप यह देखें आपको बिल्कुल नहीं लग रहा होगा कि मैंने सनी स्क्रीन यूज़ करिए यह देखें अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करिएगा शेयर करिएगा कॉमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा तब तक के लिए लाफिस